हलो जी नमश्कार सलाम सस्रियकाल विश्यू आपके सामने हूँ आज फिर एक भेहतरीन सेशन लेकर के आज हमने एक नया सीरीज शुरू कर रहा है कि बड़ी छोटी छोटी कुछ टिप्स और ट्रिक्स बच्चों को जरूर दी जाएं ताकि वो किसी भी कॉंप्लेक्स चीज को असानी से याद कर सकें इसी सिलसले में आज सबसे पहली बार आपके सामने लेकर के आए हैं टिप्स टु रिमेंबर कुरेनिया नर्व्स राइट जी एक बास स्क्रीन पर देखने चाहूँगा कौन-कौन राजा बेटा रानी बेटे हैं जुड़ चुके हैं हमारे साथ संदीप तौसीव अनस अमिता तनू उमर रहमत प्रिया बुश्रा युक्ता संकट मोचंस चित्रांश बिलाल काम्या गुन-गुन स्वाती मारिया ग्रेट जी प्रिया ग्रेट बश्ष्ष्ट यादव राइट प्रीतम गेट जी नाइस तो सी यू जादा लोगों को लिंक कर दीजी बिकाज आप में से बहुत से बच्ची चीज पहले से जानते भी होंगे मुझसे पढ़ भी चुके हैं सो एक रिवीजन हो जाएगा एक रिकाप हो जाएगा क्विक्ली सो मजा आने वाल है जी बहुत डॉक्टर रिशब तोमर मारिया उमर फारुक श्यान ग्रेट जी वांड़फूल नाइस तो सी ओल फ्यू चलो तो शुरू करें जी फिर जल्दी से बताइए सब लोग जल्दी से शुरू कर दें जी तान्या करिश्मा शाहेद ग्रेट जी सौसर जाद लोग हो गए हैं इस चली जी शुरू करते हैं सेशन कमाउन क्विक्ली और बीच ब बातें याप से भी पूछता रहूंगा चले क्रेंरी यल्नेर्व जो है डेखते हैं कितने भी होते हैं ख्रें नर्विशन थे हां व्यासल क्रेंट में नर्व्ज एसकूं है जो brain में enter करती है और कुछ ऐसी होती है जो brain से originate करती है अगर कोई brain से originate करके किसी organ की तरफ जा रही है तो वो motor हो गई अगर किसी sense organ से brain की तरफ आ रही है तो sensory हो गई और अगर किसी nerve में sensory nerve fiber और motor nerve fiber दोनों हैं तो हम उसको बोल देते हैं mixed cranial nerve जी सबसे पहले याद रखना cranial nerves का number कितना है ट्वल पेर्ज इन एमनियोट्स होते हैं रप्टाइल्स बर्ड्स जिनके आम्प्रियो के चारों तरफ अम्नियोटिक मेंब्रेन होती है तो इन में कितनी है ट्वल पेर्स बारा जोड़े पेर्स में है ध्यान रखना याद 10 पेर्स इन केस अफ अनम्नियोट्स फिशिस और अम्फीबियन अनम्नियोट्स अब इसमें यह भी हो मानों फ्रॉग का पूछले भी फ्रॉग में कितने पेर्स अगर आप से पूछा जाए श्कॉलियोड़न युक्ता जवाब दीजेगा बलवन्त डॉक्तर राहूल प्रग्यान संदीब अगर हमसे पूछा जाए कि डॉग फिश में स्कॉलियोड़न में तो आपने ध्यान ना करना है वो फिशिस को बिलॉंग कर रही है पाइसस ग्रॉप को तो भाई उसमें भी 10 पेर होंगे अगर हम में पिजन में पूछ ली जाए अगर हमसे राबिट में रैट में माउस में पूछ ली जाए तो इसलिए मैंने आपको ग्रुप्स बता दी है याद रहेगा जी क्लियर है राजा बिटा ना निवेदिता वाहिद संदीप गुन-गुन क्लियर है आपके पहरे पहरे लाइक्स जो है वो आते रहने चा जिसमें नमबरिंग जो होती है राजा बिटा वो रॉमन नूमरल्स में ही करनी होती है यह आपको ध्यान लखने यही वाला एक दो तीन चार आपको लिखना है सो क्रेणियल नमबर वान टू थ्री फॉर से लेकर के ट्वल्व तक राइट जी एक तो पहला मैंने बता दिया कन्वेंशन ने फॉलो करना है कि वह जो नमबरिंग होती है इनकी यह रॉमन नूमरल्स में है दूसरा इसी सीक्वेंस में हमें याद करनी है क्रेणियल लव्स ऐसा नहीं कि आप अब्डूसंस को नमबर वन पर लिख दे और अडिट्टरी को नमबर टू पर लिख दे नही इसी सीक्वेंस में तो यह सीक्वेंस क्या है देखते हैं एक बार ओल्फेक्ट्री ओप्टिक अक्यूलो मोटर ट्रॉक्लियर ट्राइजेमिनल अब्डूसंस फेशियल ओडिट्री ग्लोसो फरिंजियल वेगस स्पाइनल असेसरी हाइपो ग्लोसल प्रेंसीशन अब्डूसंस फेशियल ओडिट्री ग्लोसो फरिंजियल वेगस स्पाइनल असेसरी हाइपो ग्लोसल यह इसी सीक्वेंस में क्यों है क्या बता सकते हैं ओल्फेक्ट्री को ही प्रथम पे क्यों रखा गया है वाई ओल्फेक्ट्री इस नंबर वन कोई वज़े होगी ना ओल अब्रक डर आखल लगाउ अगेर अग्र आप साइच से देखर स्पोर्स अपसी सबसे पहले है और के को अब्रमीर इसव क्यों अधित्य, सीमा, अभिनव, युक्ता, युक्ता ने सारी cranial nerves के नाम लिखे बेज़े हैं, that's really wonderful, बलवन्द, चलो, so इसी sequence में रखना है इन्हें, exam में question क्या पूछलेंगे, which is cranial nerve number 10, so 10th वाली cranial nerve पे अक्सर question आता है, आपने ध्यान लखना है, cranial nerve number 10 जो है, that is Vegas, right, Vegas का नाम V से शुरू है न, अगर हम इस V को, suppose this is Vegas, इसी V के नीचे एक उल्टा V बना दें, तो 10 बन गया ना, रॉमन वाला, तो ध्यान लकलो, Vegas is number 10, ऐसे भी याद रख सकते हैं, ठीक है, so एक तो यह sequence हो गया, अब दूसरी चीज, भाई, कौन सी cranial nerve sensory है, और कौन सी cranial nerve motor है, sensory होती है, जो कोई sensation लेकर के आए, motor जो कोई command लेकर के जाए, so इसके सामने लिखा है, पहली दोनों sensory, sensory, motor, motor, then mixed, right, then again, motor, फिर mixed, फिर sensory, mixed, mixed, motor, motor, अब यह याद रखने का तरीका क्या है, देखो, मैंने यहाँ पे एक simple sentence लिख दिया है, इसके अधार पे आप याद कर लेंग और उस sentence को भी इसी sequence में लिखना है, some say money matters, but my brother says big books matter more, फिर से बोलते हैं, some say money matters, but my brother says big books matter more, अब देखो, some say, s ले लो पहला वाला sensory, say का पहला s, sensory, money का m ले लिया, motor, matters, again motor, so some say money matters, उसके according यहाँ पे sensory, sensory, motor, motor, sequence बनता जा रहा है, जहाँ पे आ जाएगा न, be, be मतलब both, both यानि mixed, ऐसे दियान नकले न, but word का हमने be ले लिया, be is for both, both मतलब sensory भी और motor भी, तो जहाँ भी but लिखा है, वो वाली mixed हो जाएगी, यानि both हो जाएगी, clear है जी, यह sentence याद हो जाएगा सबको, some say money matters, but my brother says big books matter more, great जी, महबूबा अख्तर है, संदीप, युक्ता, नैना, शियान, संकट मोचन, शुभांकर, प्रिंस, चित्रांच, रत्नवर्मा, शिप्रा, wonderful जी, सो आपको sentence याद हो गया, 200 से जादा लोग जुड़े हैं, can we have 200 plus likes also, यार इतनी प्यारी प्यारी ट्रिक्स आपके लिए लेकर के आ रहे हैं, और आप जैसे अच्छे अच्छे बच्चे इतनी जल्दी सीख रहे हैं उस चीज को, सो आपके पहरे-पहरे likes भी आते रहने चाह लेते हैं, olfactory, optic, oculomotor, trochlear, trigeminal, abducens, facial, auditory, glossopharyngeal, vagus, spinal, accessory and hypoglossal, some say money matters but my brother says big books matter more, तो ये हो गई sensory और motor वाली कहानी, मतलब आप उनका nature कैसे जान सकते हैं, उसके लिए ये complete table, अब इन cranial nerves का नाम कैसे याद रखना है, उसे याद रखने के लिए भी एक clue देता हूँ, आ देख तो ये है कि तीन में जोड दीजिए, तुकडों में तोड दीजिए, फ्रेग्मेंटेशन कर दीजिए, OOO, TTA, FAGV, SH, उटा, फैगव, SH, शॉट में तोड लेते हैं, हमने पहले तीन एक्षरों के तीन O ले लिए, olfactory, optic, oculomotor, trochlear, trigeminal, abducens, facial, auditory, glossopharyngeal, vagus, और S और H से क्या हो जाएगा, spinal, accessory, and hypoglossal, एक ही यह सान तरीका हो गया, roughly अपने mind में रखने का तरीका मेरे राजा बेटा, that is OOO, olfactory, optic, oculomotor, TTA, trochlear, trigeminal, abducens, facial, auditory, glossopharyngeal, vagus, spinal, accessory, and hypoglossal, clear है, अब अग तीन O आ रहे हैं भई एक साथ, OOO, हमने कहा, olfactory, optic, oculomotor, यहाँ भी तो confusion हो सकती है, कि पहली वाली olfactory थी है, पहली वाली optic थी, तो एक sentence इसके लिए भी तयार की है, जो आपके लिए, जो आपको असानी से यह चीज़ याद करा देगा, चित्रांश, देखो बेटा, यहाँ पे फिर वही numbering किस में लिखना है, roman numerals में, यह आगए उनके नाम, उसके आगे एक sentence लिख दी है मैंने, जो sentence आप ध्यान दखेगा, old, op, occasionally tries trigonometry, मालीजे, op किसी का नाम है, और वो भूड़ा है वो शक्स, old है, old, op, occasionally tries trigonometry, and feels awkward, gloomy, vague, sad, hypoactive, वो awkward मैसूस करता है, and feels awkward, gloomy, मतलब उदास, right, vague, sad, hypoactive, so इससे आपको पूरा sequence मिल जाएगा, अगर मैं old word का o और l लेता हूँ सबसे पहले, so ol stands for olfactory, op word का op, so op is for optic nerve, occasionally का, पहले action ले लिए तो बन गया oculomotor, tris, tr, यानी trochlear, then trigo, tr, g, it is trigeminal, and का a ले लिया तो बन गया abducence, feels का aphlea तो बन गया facial, awkward का a लिया तो बन गया auditory, gloomy, gl, glossopharyngeal, vegas, नाम सी इंदाजा लग गया, vegas, right जी, sad, s, spinal accessory, hypoglossal और hypoactive, clear है जी, कितने बच्चों को साथ-साथ याद हो गया है जी, नीतू, रेखा, रतना, लकी, अभीने, तपोजिता, प्रिया, अनुराग ने लिख करके भेजा है, old op occasionally tries trigonometry and feels, awkward, gloomy, vague, sad, hypoactive, यहाँ पे अगर अक्ष्रों की गडबर होने लगी नो, तो आपको फैगव भी तो याद है, F, A, G, V, तो जो आप ही याद कर रहे हो, feels, awkward, gloomy, vague, वो फैगव से आपको relate कर जाएगी, which is clear है मेरे राजा बिटा, बोलिए जी, जल्दी से, वाहिद, रतना, सोनल, शियान, शियान याद हो गया, अंकुर, अंकुर कहारें जी, very good trick, great अंकुर, आन जी, awesome method है, इन्बिसत, जियोती, आमन, अमर फारुख, अभे, तो इसी तरह के छोटे-छोटे ये tips and tricks आपके लिए लेकर के आएंगे, ताकि आपको मज़ा आता रहे, गुलाब, बढ़िया कहाना मैंने, चलो, एक बार quickly तीनों चीज़े देख लें, जो हमने याद करी, सबसे पहले मैंने बोला, 12 pairs of cranial nerves in case of amniots, reptiles, birds and mammals, 10 pairs of cranial nerves in case of anamniots, fishes and amphibians, फिर मैंने कहा, वो जो 12 pair आपको लिखने हैं न, वो Roman numerals में लिखने, एक, दो, तीन, चार यही वाला लिखते हैं, इसी sequence में क्यों है, because it represents the sequence with which they are attached with your brain, फिर नाम बताए, olfactory, optic, oculomotor, trochlear, trigeminal, abducens, facial, auditory, glossopharyngeal, vagus, spinal, accessory and hypoglossal, फिर मैंने बताए कि याद रखने हैं, sensory कौनसी, motor कौनसी, some say money matters, but my brother says big books matter more, फिर एक sentence हमने याद कर लिया भाई, उनका नाम याद रखने के लिए, old OP occasionally tries trigonometry and feels awkward, gloomy, vague, sad, hypoactive, I hope, इतनी असान tricks से मेरे सभी राजा बेटा and राणी बेचियों को नव्स याद हो गई, अधित्ये ने सारे नाम लिख करके भेज़ दी है, wonderful अधित्ये, गुनगुन जी, clear है, there's an ID by the name Shridevi, okay, and the message is thank you sir, I have struggled a lot with them, अब आपको बिल्कुत struggle नहीं करना पड़ेगा, परेशान होने के ज़रूरत नहीं है, है ना, बस ये ध्यान दखना है, 10th तक जो है, वो आपके अनेमियोट्स में हैं, और अगर अनेमियोट्स की बात करें, तो 11 और 12 भी है, कई बात पूछ लेते हैं, which cranial nerve has maximum branches, Vegas, Vegas को wandering nerve भी कहते हैं, Vegas is the only cranial nerve which crosses neck region and supplies your body organs, बाकी जितनी भी हैं, वो सिर से उपर-उपर ही खतम हो जाती है, all factory, optic, oculomotor है ना, अगर eyeball movement के लिए कहें, तो third, fourth and sixth, cranial nerves number third, fourth and sixth जो होती है, वो eyeball movement के लिए होती है, यहाँ पे है cranial nerves का origin, कि कौन सी nerve कहां से originate हो रही है, पहले कभी कबार aims में, जिप्मेर में इस तरह के technical questions भी पूछ लेते थे, मैंने आपके लिए पूरा tabular form में इस तयार कर दी है, एकदम असान तरीके से कि आपको याद रहेगी, कौन सी cranial nerve जो है, वो कहां से शुरू हो रही है, पहली वाली है olfactory sensory है, तो sensed organ से ही शुरू होगी, olfactory जो है, it originates from olfactory epithelium of your nose, carries the sense of smell, second, optic, optic is for vision, vision जो है, retina से originate होगी, light falls on your retina and then the nerve impulses are generated, जो ganglion cells होते हैं, retina में उनके exons ही तो optic nerve बनाते हैं, तो second one जो है, optic वो retina से शुरू होती है, right, third and fourth, they originate from midbrain, fifth, sixth and seventh originate from pons, eighth one originates from cochlear and vestibular apparatus of internal ear, atomy auditory है, auditory nerve को vestibular cochlear nerve भी कहते हैं, क्योंकि हमारे ear में vestibular apparatus और cochlear दो चीज़ें होती हैं ने, internal ear में, एक तो hearing के लिए और एक balance और equilibrium के लिए, तो eighth cranial nerve जो है, auditory जो है, जिसको acoustic nerve भी कहते हैं, या vestibular cochlear nerve भी कहते हैं, यह उसकी दो branches होती हैं, cochlear branch, cochlea से related है, vestibular branch, vestibular apparatus से related है, right, then, 9 से लेकर के 12, 9, 10, 11th and 12th जो है, they originate from sides of medulla, clear है जी, right, origin of cranial nerve, वाहेद, वाभवी, मारिया, गुन-गुन, इन्विसत, सोनल, मीतू, युकता, बिलकुल, acoustic nerve भी बोलते हैं उसको, that's great, we have nearly 208 people, and 208 likes also, that's really nice, चलो, यह भी एक print-out निकाल के रख लेना, अपने सामने आपको याद रहेगा, अच्छा, एक ही छोटी सी चीज़ और याद रहेना, अगर आपसे हो पाए, कि आईबाल मुव्मेंट के लिए, यह मैंने बताया, बहुत सारी cranial nerves है, जो आईबाल मुव्मेंट के लिए responsible है, जिसमें से third, fourth and sixth, आईबाल के अलग-अलग muscles होते हैं, extracular muscles of eyeball, eyeball का structure हमने पढ़ा है, बाहर वाली layer sclera है, tendons of extracular muscles are attached to sclera, जिसके कारण eyeball का movement, अलग-अलग दिशाओं में होता है, superior rectus muscles, inferior rectus, lateral rectus, medial internal rectus, superior oblique, inferior oblique, इनको supply करने वाली यह nerves हैं, oculomotor, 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 ज्यादा तर muscles को oculomotor nerve supply कर रही है, ocula refers to eyeball, motor refers to movement, then abducens, trochlear and again oculomotor, तो याद रख लेना कि cranial nerve number third, fourth and sixth, 346, third, fourth and sixth are for eyeball movement, muscle का नाम नहीं भी याद रहता, कोई बात नहीं, रख पाएं, तो बहुत बड़ी बात है, किस तरह का movement वो दे रहा है, वो लिखा हुआ है, कई बार, कुछ books में बड़े typical questions आपको मिल जाते हैं, राजा बेटा, जब आप solve करने जाते हैं, यह भी पूछ लेते हैं, कि किस तरह का movement कौन सा muscle दे रहा है, या पुराने exams के आप questions, जब previous questions solve करेंगे न, वहाँ पे आपको इस तरह के questions मिल जाएंगे, राइट, चलिए, ठीक है, so I hope you have enjoyed the session, मज़ा आया जी आपको, आप end करते हैं, session यही पर ऐसे छोटे-छोटे sessions आपके लिए लेकर आएंगे, floral formulas कैसे याद करने हैं, राइट, इसी तरह की और कई सारी चीज़ें आपके साथ discuss करेंगे, hormonal disorders कैसे याद रखें, so I'll keep on giving you such small tips and tricks, चलिए, अब जल्दी से सुननी जी मेरी बात, एक तो आपने चार बजे दुबारा मिलना है हमें, किस topic के लिए, आज cockroach का development हम discuss कर लेंगे, metamorphosis, fertilization, सारी चीज़ें, cockroach के बहुत सारे questions भी discuss करूँगा आज आपके साथ, 4 बजे से, 5 बजे, चलिए, अब आप मैं आपको बता दूँ जल्दी से, कि टेलिग्राम का ये बहतरी नैप अपने cell phone में डाउनलोड कर लीजिए, tinyurl.com slash neat life chat, जब आप टाइप करेंगे, तो आप हमारे साथ जुड़ जाते हैं, neat mobile का ये बहतरीन feature है, इसे explore कीजिए, जैसे ही आप phone के browser में, tinyurl.com slash neat mobile type करेंगे, तो इस तरह का एक page आपके सामने खुल जाएगा, जहां पे आपको सारे lectures का index देखने को मिल जाएगा, और notes डाउनलोड करने की भी सुविदा है, plus का ये बहतरीन platform explore कीजिए, meet 2021 के लिए भी batches शुरू हो रहे हैं, जल्दी से आप हमारे साथ जुड़ जाएए, जहां पे plus classes हैं, test series हैं, quizzes हैं, doubt clearing sessions हैं, इंडिया के बहतरीन educators के courses हैं, सो personalized retention मिलेगा आपको, किसी भी exam की तैयारी के लिए बड़ा ज़रूरी होता है, कि किसी mentor का आपके सर पे हाथ होना, और आपका mark दर्शन जो है mentor के द्वारा किया जाए, सो यही मौका आपको मिलता है, जब हम अपमारे साथ plus के इस platform पे जुड़ते हैं, line academy का learning app अपने cell phone पे install कर लीजिए, उसके बाद आपको क्या करना है, plus category में जाना है, neat select करना है, and get subscription, subscription लेते समय जो code यूज करना है वो ध्यान लखेगा, the code is such in life, सबने such करने हैं तो such in life, one year का subscription ले लीजिए, neat 2021 के लिए, एक साल के लिए, आपको fees जो है, मेरा code यूज करने के बाद 27,000 पड़ेगी, and आपको भेतरीन एजुकेटर से पढ़ने का मौका मिलता है, एक चीज़ और बता दूँ, आने वाले दिनों में टाइमिंग्स थोड़े से चेंज होने वाले हैं, मंडे, टूज़ए, वेंडेज़ए हम क्लास 11 के टॉपिक्स बढ़ाते हैं, और टाइमिंग्स जो रहेंगे, बाइलोजी की, मेरे साथ आपके क्लासे होंगी, साथ बज़े, फिजिक्स आठ बज़े, केमिस्ट्री, नौ बज़े, क्लास 12 के डेज होते हैं, फ्राइडे, सारेडे, और संडे, सब्ज़ेक्ट के टाइमिंग, बाइलोजी सेवन, फिजिक्स एट और चेमिस्ट्री, नाइन, यह हमारे सिस्ट्र चैनल्स हैं, इंजिनिरिंग के लिए अन अकैड़मी, JEEE, जिन लोगो ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है, जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बैल आइकन को हिट कीजिए, हैश्टेग नीटलाइफ डेली के साथ, आप हमारे लेक्चर्स को सोशल मीडिया पर शेयर कर सकते हैं, जितना भी मैंने अभी आपको पढ़ाया है, लाइक और शेयर तो आपको करने हैं, इसका PDF form आपको मिल जाएगा, जैसे ये लेक्चर यूट्यूब पे अप्लोड़ेट दिखेगा, नीचे एक description box होगा, उस box में एक link होगा, उसे click कीजिएगा, आपको ये notes सारे के सारे मिल जाएंगे, राइट जी, चलिए जी, फिर से एक बार end में बता देता हूँ, code जो आपको use करना है, that is such in live, you'll be getting 10% off, और आपको मुझसे पौड़ने का भेतरी मौका मिलेगा, इनफेक्ट मुझे भी मौका मिलेगा, आप जैसे अच्छे बच्चों को guide करने का, और आपके मुकाम तक पहुंचा आने का, रश्मी, विने, आदित्य, सोनल, सुनैना, बाबुतुलसी, कुशाल, चले, अब आपसे विदा लेते हैं सागर, फिर मिलेंगे शार्प चार बजे, राइट जी, और चार बजे जो है, हम अब फिर आगे continue करेंगे, विद टॉपिक कॉक्रोच, और questions भी discuss करेंगे, बाइबाइ, God bless you.